lucknow में मतदान होने में बस अब कुछ ही वक्त का बाकी है। हमारे साथ Ravidas Mehrotra जी हैं, जो Samajwadi Party से lucknow लोकसभा क्षेत्र के उम्मीदवार हैं। तीन महीने से लगातार प्रचार कर रहे हैं। रविदास जी, अब तो प्रचार तो खत्म ही हो गया है, हमें ये बताइए कि कल की किस तरह की तैयारी है कि आपके वोटर बूथों तक पहुंचे, कोई दिक्कत तो नहीं है उन्हें?
हम लोग लगातार जनता के बीच में रहते हैं और जनता के मुद्दों और जन समस्याओं को लेकर के अनवरत संघर्ष करने का काम करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद हैं वो सब तरीके अपना रही हैं कि कैसे जो समाज के पिछड़े लोग हैं, दलित हैं, अल्पसंख्यक हैं, समान जाति के गरीब लोग हैं, उनके वोट ना पड़ने पाएँ और प्रशासन उसमें लगा हुआ है। लेकिन इस बार lucknow शहर में ऐतिहासिक भारी मतदान होगा। जनता ने अपना मन बना लिया है, परिवर्तन और बदलाव होना तय हो गया है। अब भारतीय जनता पार्टी के जुल्म और अन्याय के आगे कोई डरने वाला नहीं है। बहुत लंबे समय से लोग इंतजार कर रहे थे कि मतदान का दिन आए। कल मतदान होगा और आज जनता का मन बन गया है कि परिवर्तन और बदलाव होना है। पिछले दो दिनों से जैसे जन सैलाब उमड़ा है रोड शो में, उससे स्पष्ट हो गया है कि lucknow के लोगों ने इंकलाब कर दिया है। और lucknow में
रविदास जी, पर्चियों के बांटे जाने का सिलसिला कई दिनों से चल रहा है, क्या आपको लग रहा है कि ठीक से सारी व्यवस्थाएं चल रही हैं, बीएलओ पर्ची बांट रहे हैं लोगों को, जो भी मतदाता उनके तक पहुंच रही है?
देखिए, कुछ जगह बीएलओ ठीक से बांट रहे हैं, लेकिन अधिकांश जगह के ऊपर जहां पर पिछड़े वर्ग के लोग रहते हैं, जहां दलित रहते हैं, जहां मलिन बस्तियां हैं, जहां गरीब के मकान हैं, जहां अल्पसंख्यक लोग रहते हैं, उन जगहों के ऊपर पर्चियां बांटने का काम नहीं कर रही है। लेकिन उसके बावजूद भी हम लोगों के बस्ते लगेंगे, जिनको पर्चियां नहीं मिली होंगी हम लोग अपने टेबल से उनकी पर्चियां बनाएंगे। हमारे हर टेबल पर एक कंप्यूटर का आदमी मोबाइल लेके रहेगा जो तत्काल उनका नाम निकालेगा और पर्ची बना करके उनको देने का काम करेगा। हमारा।
तो ये Ravidas Mehrotra जो ये कह रहे हैं कि प्रशासन के द्वारा गड़बड़ी करने की आशंका है, इसका मतलब ये है कि जिस तरह से राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है, कहीं ना कहीं चुनाव आयोग की विश्वसनीयता भी दांव पर लगी हुई है। अगर चुनाव में गड़बड़ी होती है या मतदाता अपने मत का प्रयोग नहीं कर पाता है तो कहीं ना कहीं इलेक्शन कमीशन पर जाएगा।